मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी शिमान राजनाज जी, चीफ अब डिफेंस स्टाफ जंदल बिपिंद्रावज जी, सेना के तीनों अंग्यों के प्रमूप, भारत सरकार के सभी उपस्तित उच्चादिकारी, उद्योग जगत के सभी साथी, नमश्कार. मुझे खुशी है कि भारत में रक्षा उत्पादम से जुड़े हुए सभी एहम स्टेक होल्डर्स आज यहां मौझूद है. इस सेमिनार के आयोजन के लिए रक्षा मंत्री राजनाज जी और उनकी पूरी टीम को मैं बहुत-बहुत बधाई देता हूँ. आज यहां हो रहे इस मंत्रन से जो परणाम मिलेंगे उनसे रक्षा उत्पादन के खेतर में आत्म निरभरता के हमारे प्रयासों को अवश्य बल मिलेगा, गती मिलेगी और आप सबने जो सुझाओ दिये हैं, आज आपने एक सामुईक मंत्थन किया है, वो अपने आप में आने वाले दिनों के लिए बहुत उपकारक होगा. मुझे इस बात की भी खुशी है कि रक्षा मंत्री सिमान राजनाज जी इस काम के लिए मिशन मोड में पूरी तरह से जुटे हुए हैं. मुझे विश्वास हैं कि उनके इन अथक प्रयासों के कारण बहुत ही अच्छे परणा मिलना निश्चीत है. कि भारत कई सालों से दुनिया के सबसे बड़े डिफेंस इंपोर्टर्स में एक प्रमुक देश रहा है. कि जब भारत आजाद हुआ था उस समय रक्षा उत्पादन के लिए भारत में बहुत सामर्थ था. उस समय भारत में सो साल से अधिक समय से स्थापित रक्षा उत्पादन का इको सिस्टिम था. और भारत जैसा सामर्थ और पोटेंशल बहुत कम देशों के पास था. लेकिन भारत का दुर्भाग्य रहा कि दसकों तक इस विशय पर उतना ध्यान नहीं दिया गया जितना देना चाहिए था. एक प्रकार चे रूटीन एक्सिसाइज बन गया, कोई गंबीर प्यास नहीं किये गए. और हमारे बाद में शुरुवात करने वाले अनेक देश भी पिछले पचांस सान में हम से बहुत आगे निकल गए. लेकिन अब स्थिती बदल रही है. पिछले कुछ वर्षों में आपने अनुभव किया होगा, कि हमारा प्रयास इस सेक्टर से जुड़ी सभी बेडियां तोड़ने का एक निरंतर प्रयास है. हमारा उदेश है कि भारतिय में मैनुफेक्टिरिंग बढ़े, नई टेकनोलोजी का भारत में ही विकास हो और प्रयवेट सेक्टर का इस विशेश खेतर में अधिक कम विस्तार हो. और इसके लिए लाइसेंसिंग प्रक्रिया में सुधार, लेवल प्लेइंग फिल्ड की तयारी, एक्सपोर्ड की प्रक्रिया का सरली करण, आफसेट के प्रावधानों में सुधार, ऐसे अनेक कदम उठाए गए हैं. साथियों, मेरा मानना है कि इन कदमों से भी अधिक महत्वपूर्ण है, रक्षाक शेत्र में, देश में, एक नई मानसिक्ता हम सब अनुभव कर रहे हैं, एक नई मानसिक्ता का जन्म हुआ है. आधुनिक और आत्म निर्भर भारत के निर्माण के लिए, रक्षाक शेत्र में, आत्म विश्वास की भावना अनिवारिया है. बहुत लंबे समय से देश में चीफ अब डिफेंस टाप की नियुक्ति पर विचार किया जा रहा था, लेकिन निर्णय नहीं हो पा रहा था. यह निर्णय नए भारत के आत्म विश्वास का प्रतीख है. बहुत लंबे समय तक रक्षा उत्पादन में विदेशी निवेश की अनुमती नहीं थी. स्रते अटल जी की सरकार के समय यह नई पहल की शुरुवात हुई थी. हमारी सरकार आने के बाद इसमें और सुधार किये गए. और अब पहली बार इस सेक्टर में 74% तक FDI आटोमेटिक रूट से आने का रास्था खोला जा रहा है. यह नए भारत के आत्मविश्वास का परणाम है. दसकों से औरिनन्स कारखानों के सरकारी विभावगों की तरह ही चलाया जा रहा था. एक सीमीत वीजन के कारण देश का नुक्षान तो हुआ ही, वहाँ जो काम करने वाले लोग थे, जिनके पास टालेंट थी, कमिक्मेंट था, मेंती थे, यह हमारा भहुती अनुभव से संपन्न, हमारा जो मेहनत करने वाला स्रमिक वर्ग महा जो है, उनका तो भहुत नुक्षान हुआ. जिस सेक्टर में करोडों लोगों के रोजगार के आउसर बन सकते थे, उसका एको सिस्टिम बहुती सिमीत रहा. अब, ओर्डिनन्स कारखनों का, कॉर्परेटाइजेशन करने की दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं। इस प्रकिया के पुरा होने पर, स्रमिकों और सेना दोनों को बल मिलेगा। यह नए भारत के आत्मविश्वास का प्रमान है। साथियों, रक्षा उत्पादन में आत्मनिर्भरता को लेकर, हमारा कमिटमेंट सिर्फ बाचित में या फिर कागजों तक ही सिमित नहीं है। इसके कार्या नवेन के लिए एक के बाद एक ठोस कदम उठाए गए है। CDS के गठन के बाद सेना के तीनों अंगों में प्रोकर्मेंट्स पर समझवे बहुत भैतर हुआ है। इससे डिफेंस इक्विमेंट्स की खरीद को स्केल अप करने में मदद मिल रही है। आने वाले दिनों में डोमेस्टिक इंडस्ट्री के लिए और्डर्स का साइज भी बढ़ने वाला है। यह सुनिश्चित करने के लिए रक्षाम मंत्रा लएके कैपिटल बजेट का एक हिस्सा अब भारत में बने उपकरणों के लिए अलग से रख दिया गया है। हाल में आपने देखा होगा कि 101 डिफेंस आइटम्स को पूरी तरह से गरेलू खरीत के लिए सुरक्षित कर दिया गया है। आने वाले दिनों में इस लिस्ट को और व्यापक बनाये जाएगा। इसमें और आइटम्स जुड़ते रहेंगे। इस लिस्ट का उदेश आयात को रोकना मात्र नहीं है बलकि भारत में उद्योगों को प्रोजसाहित करने के लिए ये कदम उठाया गया है। इससे आप सभी साथियों को चाहे वो प्राइविट सेक्टर हो, पब्लिक सेक्टर हो, मसमी हो, स्टार्ट अप हो, सभी के लिए सरकार की भावना और भविश्की संभावना अब आपके सामने ब्लैक और वाइट में क्लियर है। इसके साथ हम प्रोकरमेंट प्रकृरिया को स्पीड अप करने के लिए, टेस्टिंग की विवस्ता को स्टिम्लाइन करने के लिए और क्वालिटेटिव रिक्वार्मेंट्स को रेस्टिलाइज करने के लिए भी लगातार काम कर रहे हैं और मुझे खुशी है कि इन सभी प्रयासों को सेना के तीनों अंगों का बहुती कोडिनेटर रूप में बहुती सयोग है एक प्रकार से प्रोएक्टिव भूमी का है साथियों आधुनिक उपकरणों में आत्मनिर्फरता के लिए टेक्नोलोजी अप्ग्रेडेशन जरूरी है जो उपकरण आज बन रहे हैं उनका नेक जनरेशन तयार करने पर काम करना भी आवशक है और इसके लिए DRDO के अलावा प्रावेट सेक्टर में और एकडेमिक इंस्टिटूशन में भी रिसर्च और इनेवेशन को प्रोजसाहित किया जा रहा है टेक्नोलोजी ट्रांसफर की सुविधा से हट कर 시ket फॉरेंट प्रावर्णिस के साथ जोइंट वेंचर्स के माधियं से कोफ प्रोडुक्शन के मोडल पर बल दिया जा रहा है भारत के मार्केट साइज को देखते हुए हमारे फॉरेंट प्रोडुक्शन के लिए अब भारत में ही प्रोड़ुक्शन करना सबसे उत्तम विकल्ब है साथियों हमारी सरकार ने शुरू से ही reform, perform and transform इस मंत्र को लेकर के हमने काम किया है red tipism कम करना और red carpet बिशाना यही हमारा प्रयास रहा है ease of doing business को लेकर 2014 से अब तक जो सुधार किये गए उनका परणाम पूरे विश्वने देखा है intellectual property taxation insolvency and bankruptcy यहां तक की space और atomic energy जैसे भहुत कठीन और जटिल ऐसे जो विशे माने जाते है उन विश्वों पर भी हमने reforms करके दिखाए है और आप तो अब भली भली जाते है पिछले दिनों labor laws में reforms का सिलसिला भी लगा अतार जो शुरूआ है चल रहा है कुछ साल पहले तक इस प्रकार के विश्वों पर सोचा भी नहीं जाता था और आज यह reforms जमीन पर उतर चुके हैं reforms का यह सिलसिला थमने वाला नहीं है हम आगे बढ़ते ही जाने वाले है और इसलिए न थमना भी है और न थकना भी है न मुझे थकना है न आपको थकना है हमें आगे भी आगे बढ़ते रहना है और हमारी तरब से मैं आपको बताता हूँ यह हमारा commitment है साथियों जहां तक infrastructure की बात है जो defense corridor पर तीजी से काम चल रहा है उत्तर प्रदेश और तमिलाड सरकारों के साथ मिलकर state of the art infrastructure तयार किया जा रहा है इसके लिए आने वाले पांच सालों में बीस हजार करोड रुपिये के निवेश का लक्ष रखा गया है MSME और start-up से जुड़े enterprise leaders को प्रोदसाइद करने के लिए IDES की जो पहल की गई थी उसके भी अच्छे परणाम मिल रहे है इस platform के माधियम से पचांस से अधिक start-ups ने सैन्य उप्योग के लिए टेक्नोलोजी और प्रोडक्स को विख्षित किया है साथियो मैं एक और बात आपके सामने खूले मन से रखना चाहता हूं आत्मा निर्भर भारत का हमारा संकल इन्वर्ड लुकिंग नहीं है ग्लोबल एकनोमी को जादा रेजिलियंट जादा स्टेबल बनाने के लिए विश्व में शांति के लिए एक सक्षम भारत का निर्मान ही इसका लक्षा है यही भावना Defense Manufacturing में आत्मा निर्भरता के लिए भी है भारत में अपने कई मित्र देशों के लिए रक्षा उपकरण का एक भरोसे मन सप्रायर बनने की ख्रमता है इससे भारत की स्ट्राटिजिक पार्टरशिप को और बल मिलेगा और हिंद महासागर शेत्र में भारत की नेट सिकुरिटी प्रोवैडर की भूमिका और सुद्रड होगी साथियों सरकार के प्रयास और प्रतिवधता आप सभी के सामने हैं अब आत्म निर्भर भारत के संकल्प को हमें मिलकर के हमें मिलकर के इसे सिद्ध करना है चाहे प्राइवेट सेक्टर हो या पॉब्लिक सेक्टर हो या फिर हमारे फॉरेंड पार्टर्स आत्म निर्भर भारत सभी के लिए विन-विन संकल्प है इसके लिए आपको एक बहतर एको सिस्टिम देने के लिए हमारी सरकार प्रतिवध्ध है यहां आपकी तरफ से जो भी सुझाव आये हैं वे बहुत ही उप्योगी सिद्ध होने वाले हैं और मुझे बताया गया है कि डिफेंस प्रोडक्शन एन एक्सपर्ट प्रमोशन पॉलिसी का ड्राफ सभी स्टेक होर्डर्स के साथ साहजा किया गया है आपके फिडबेक से इस पॉलिसी को जल से जल लागू करने में मदद मिलेगी यह भी जरूर रही है कि आज का यह सेमिनार एक वन टाइम इमेंड न रहे बलकि आगे भी ऐसे आयोजन होते रहें इंड्रस्ट्री और सरकार के बीच लगातार विचार मवमर्श और फिडबेक की स्वाभावी कल्चर बननी चाहिए मुझे विश्वास है कि ऐसे सामोहिक प्रयासों से हमारे संकल्प सिद्ध होंगे मैं फिर एक बार आप सबने समय निकाला आत्म मेरे भारत बनाने के लिए आत्म विश्वास के साथ आप जूटे मुझे विश्वास है कि आज जो संकल्प हम सब ले रहे हैं इसको पूर्ण करने में हम सब अपने अपनी जिम्मेबारी बहुत अच्छे धंग से निभाएंगे मैं फिर एक बार आप सभी को बहुत बहुत शुब कामना ही देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद